सभी दोस्तों, आज हम Snake game बनाएँगे। ये बेसिक गेम है। पूरी प्लेलिस्ट में मैं एक और गेम कराऊँगी, बिल्कुल Snake game, वो आप, आपका कंप्लीट प्रोजेक्ट होगा जिसको बहुत ही अच्छा डिजाइन किया होगा, बहुत ही अच्छी उसकी वर्किंग होगी। तो ये आपके लिए एक बेसिक है कि इसको बनाते कैसे हैं। तो यहाँ पे पहले इसको खेल के देख लेते हैं। यहाँ से स्टार्ट होगा, इधर ये बड़ा हो गया। बस ऐसे ही ये जैसे जैसे ये अपना फूड खाता जाएगा, ये ऐसे बड़ा होना चाहिए। अब देखो और बड़ा हो गया। तो चलिए फिर इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। स्नेक कैसा डिजाइन करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए फिर सारा कोड हटा देते हैं, हमारा बेसिक कोड लगाओ, इसको कर दो रिफ्रेश। सबसे पहले एच टी एम एल में देखो क्या चाहिए। एक तो हम हेडिंग लिख देते हैं Snake game का, साथ में हम कैनवास के बीच बनाएँगे। कैनवास ये सही है गेम बनाने के लिए। इसको एक आईडी दे दो, गेम कैनवास आईडी रख देते हैं। इसकी हाइट विड्थ रखो 400, 400 मतलब 400 पिक्सल। हाइट रखो सेम 400। तो यहाँ पे अगर मैं रिफ्रेश करूँगी तो कुछ भी नजर नहीं आना, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये वाला जो एरिया हमने डिफाइन किया इसको देखना चाहते हैं, जहाँ पे <laughs> सी एस एस पे जाओ, जहाँ पे हमने लगाया हुआ है, अ, ऐसा करते हैं जो बॉडी पे टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको भी टेक्स्ट अलाइन कर ही देते हैं सेंटर में। जहाँ पे अब लिखो जो कैनवा हमने लगाया हुआ है, कैनवास बॉर्डर लगाओ, बॉर्डर चाहिए 2 पिक्सल सॉलिड ब्लैक कलर का। ये आ गया हमारा एरिया। बस इतना ही चाहिए हमें सी एस एस में, बाकी इसमें कुछ ऐड करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। javascript में चलो, हम इधर लगाएँगे कोड javascript का। स्क्रिप्ट टैग लिखो, एक वेरिएबल बना लो पहले, हमने गेट करना है, कॉन्स्ट कैनवास ही बना दो वेरिएबल, कोई भी नाम रख दो। Document dot get element by ID, जो आईडी हमने कैनवास को दी है वही लिखो, उसका नाम क्या है, गेम, सिंगल कोड में आएगा गेम कैनवास। तो बिल्कुल इसके साथ मैच करनी चाहिए ये जो आईडी लिखी हुई है, नहीं तो प्रॉब्लम आएगी अगर मैच नहीं करी तो। एक ये गेट कर लिया, एक वेरिएबल बनाओ, पहले देख लो वेरिएबल कौन कौन से चाहिए। एक और वेरिएबल नाम कोई भी रख दो, सी टी एक्स रख देते हैं। सी टी एक्स क्या होता है, कैनवास डॉट, मैं इनको बोल दूँगी गेट, जहाँ पे लिखो गेट कॉन्टेक्स्ट, मुझे चाहिए टू डी में, तो हमारी गेम टू डी में बनेगी, हमें कैनवा को ये बताना पड़ता है। एक कॉन्स्ट बनाओ, एक और मैं बॉक्स लिख देती हूँ ट्वेंटी, तो ये वाला बॉक्स जो बनेगा हमारा स्नेक था ना, वो जहाँ पे छोटा सा बॉक्स ट्वेंटी पिक्सल का बनेगा, तो हमने इनिशियलाइज कर दिया वेरिएबल को ट्वेंटी। इसके साथ हम वो स्नेक बनाएँगे और उसका फूड बनाएँगे।
लेट अब स्नेक भी बनाना है तो स्नेक वेरिएबल लगा दो। कैसे बनाना है? X two hundred comma Y two hundred, इतना सही है। इसको हम बाद में देखेंगे क्या है। तो स्नेक इसी के साथ बनाएँगे। लेट एक फूड बनाना है, फूड भी सेम बनेगा, एक्स जीरो रहेगा बाई जीरो। तो ये हमने कुछ वैल्यूज इनिशियलाइज करी हुई है X axis and Y axis से। तो 200 पिक्सल मान लो इतनी वैल्यू है, तो ये फूड इसका जीरो से ही स्टार्ट होगा। फूड हो गया। एक और वेरिएबल बना लो, let d x is equal to zero, let d y is equal to zero. तो ये वेरिएबल हमारे बाद में काम आएँगे तो, तो इसको हम तभी देखेंगे, इसको फिलहाल लगा के छोड़ दो। ये सारे वेरिएबल हमें चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे लिखो C T X dot fill style is equal to green. ये है हमारा एक जो बॉक्स बनेगा। तो इसको एक फंक्शन के पीछे लिख देते हैं, पहले इसको हटा दो, एक फंक्शन बनाओ। फंक्शन का नाम मैं रख देती हूँ ड्रॉ स्नेक, पहले स्नेक बना लेते हैं। तो कोई भी नाम रख दो फंक्शन का। अब वो वाला कोड यहाँ पे लगाओ। स्नेक का बैकग्राउंड कलर ये बिल्कुल ऐसे होता है कि जैसे सीएसएस में बैकग्राउंड कलर ऐड करते हैं, तो कैनवास में हम लिखते हैं फिल स्टाइल। फिल स्टाइल मतलब बैकग्राउंड कलर ग्रीन का होगा, ग्रीन कलर आ गया। स्नेक डॉट जो वेरिएबल लिया है वहां पे, snake dot for each segment. अब यहाँ पे हमें सेगमेंट देनी पड़ेगी क्योंकि उसको हमने इंक्रीज करते रहना है। Segment dot x comma segment dot y, X axis and Y axis मतलब हमारी पूरी स्क्रीन। साथ में लिखो क्या बनाना है इसका बॉक्स। तो एक एक्स एक्सिस से बनेगा, एक वाई एक्सिस से, तो ट्वेंटी पिक्सल एक्स एक्सिस से, ट्वेंटी पिक्सल वाई एक्सिस से। यहाँ पे देखो इधर लिखा हुआ है, इसको इनिशियलाइज किया हुआ है। ये हो गया बॉक्स, जहाँ पे ये वाली ब्रैकेट आ गई, इधर हमने एक ये वाली ब्रैकेट इसकी हो गई बंद इधर, और ये वाली इधर आ गई। अच्छा, जहाँ पे ना हमसे गलती हो गई, जो स्नेक फॉर ईच लगाया हुआ है ना, इधर गलत हमने लिख दिया। इधर हमने एक फंक्शन बनाना था, इसको हटाओ, snake dot for each segment. यहाँ पे ना हमें फंक्शन बनाना पड़ेगा क्योंकि हमने फॉर लूप लगाई हुई है तो ऐसे ही लगेगी। अब यहाँ पे आएगा C T X dot fill rect फिल रेक्ट हमें इसको करना पड़ेगा। फिल रेक्ट मतलब होता है कि जहाँ पर जो स्नेक या फूड आएगा ना, वो ऐसे बॉक्स की शेप में आएगा, तो उसको हम रेक्ट बोलते हैं कैनवास में। फिल रेक्ट हम लिखेंगे segment dot X comma segment dot Y, X and Y दोनों तरफ से इसको ये बना देगा, साथ में box comma box twenty pixel twenty pixel, जहाँ पे आएगा एरो फंक्शन। तो इससे पता चलेगा कि जे का फंक्शन है। अब जे वाला एक फंक्शन बन गया ड्रॉ स्नेक का, स्नेक ड्रॉ होगा इसके साथ, लेकिन अभी मैं इसको रिफ्रेश करूंगी तो कुछ भी शो नहीं होगा क्योंकि इस फंक्शन को अभी तक हमने कॉल भी नहीं किया। इसको कॉपी करो। फंक्शन कॉलिंग किसको बोलते हैं, अगर आपने पहले पढ़ा होगा ग्रेजुएशन में, तो यहाँ पे ड्रॉ एक और अलग से फंक्शन बनाएंगे ड्रॉ। ये जो हमने फंक्शन लिखा हुआ है इसको इधर लिख दो ड्रॉ स्नेक, तो इसको बोलते हैं फंक्शन कॉलिंग। जो भी हमने फंक्शन बनाया सारे फंक्शन के रूप में ही हम करेंगे, हर एक फंक्शन को बस इधर कॉलिंग करते जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसको कॉल कर दिया, इधर इसकी वर्किंग स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन फिर भी यहाँ पे हमें स्नेक नजर नहीं आएगा। नजर कैसे आना है, अभी हमने और कोड करना है इसको सामने लेके आने के लिए। जहाँ पे हम एक फंक्शन बना देते हैं चेंज डायरेक्शन का, नाम कोई भी रख दो, चेंज डायरेक्शन। इधर एक पैरामीटर पास करेंगे इवेंट नाम का, इवेंट नाम का पैरामीटर पास करेंगे। इसकी पूरी वर्किंग हम बाद में करेंगे, इसको बस लगा के छोड़ दो। इसमें पूरे जब भी मैं कीबोर्ड से कोई की प्रेस करूंगी, इस गेम को बनाने का मेन मकसद यही है कि आपको कीबोर्ड के साथ काम करना आ जाए। तो इसी के अंदर सारे हमारे कीवर्ड आएंगे जो भी कीबोर्ड के साथ अटैच है। तो अब यहाँ पे हम एक बनाते हैं जनरेट फूड बना दो, कुछ भी नाम लिखो, एक फंक्शन ही मान लो जनरेट फूड। जहां पे लिखो let let ate food false. Ate food क्या है, इसको फॉल्स करना जरूरी है। एट फूड है मतलब इधर छोटा सा बॉक्स नजर आएगा फूड, उसको फॉल्स करना है तो वो वहां का वहां ही रहेगा, मतलब सिर्फ छोटा सा है वो छोटा ही रहेगा, बड़ा स्नेक नहीं होना है, फूड छोटा ही रहेगा। Ate food false, document dot add event listener. अब इससे पता चलेगा जब कोई बंदा की डाउन करेगा, इसको आप चेंज नहीं कर सकते, की डाउन अगर लिखा है की डाउन ही रहेगा। ये कीबोर्ड के साथ इसको इंटरफेस इसका बनाएगा। ये जो हमने ये फंक्शन बनाया हुआ है इसको कॉपी करो, यहाँ पे करो पेस्ट।
एक const game is equal to interval set करना पड़ेगा, सेट इंटरवल। अब यहाँ पे हमारा आएगा ड्रॉ वाला फ़ंक्शन हंड्रेड। जे वाला ड्रॉ वाला फ़ंक्शन हमने बनाया था ना, जे वाला ड्रॉ वाला फ़ंक्शन यहाँ पे परफॉर्म होगा। उसके बीच क्या लिखा है, ड्रॉ स्नेक। ड्रॉ स्नेक के बीच क्या लिखा हुआ है, जे वाला कोड। जे वाला कोड फिर वर्क करेगा। पहले हम इसको रिफ्रेश कर देते हैं और इधर इंस्पेक्ट करो, साथ साथ में एरर भी देखनी है क्योंकि गेम बना रहे हैं तो एरर तो आनी ही है। इधर देखो एरर, जनरेट फ़ूड हमने अभी तक डिफाइन नहीं किया तो इसीलिए ये एरर तो आएगा ही। अब हम चलते हैं मेन हमारा ए, वो बनना कैसे है, जो स्नेक होगा वो बनना कैसे है, उसको हम बोलते हैं, इधर लगा दो जनरेट फ़ूड इधर है, इसके ऊपर ही लगाएँगे, ये वाला इसको कॉपी करो। हम लगाएँगे मैथ का फ़ंक्शन, यहाँ पे लिखो फ़ंक्शन, वो कॉपी किया था जनरेट फ़ूड, ये फ़ंक्शन है, इसकी वर्किंग लिखो। फ़ूड हमने जो वेरिएबल लिया था food dot x is equal to math dot randomly हमने उसको डिजाइन करना है, रैंडमली कोई भी बॉक्स बन के आ जाए। तो ये है रैंडमली कुछ भी डिजाइन करने का मेथड। रैंडम, इसको मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी, क्योंकि हमने बॉक्स की वैल्यू ट्वेंटी लिखी हुई है, तो ट्वेंटी पिक्सल का बॉक्स बन के आएगा। बनाना क्या है, बॉक्स, जहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लो, क्योंकि दो दोनों बाई से एक्सिस से बनेगा, X axis and Y axis दोनों से ही बनेगा। रिफ्रेश, यहाँ पे बन गया, तो इधर एरर चली गई। ये बन गया हमारा एक फ़ूड, नहीं हमने स्नेक बनाया है तो एक स्नेक बन गया। अब फ़ूड बनाते हैं, फ़ूड को हम यहाँ पे ही बनाएँगे, ड्रॉ स्नेक बनाया हुआ है, इसी के नीचे हम एक फ़ंक्शन दूसरा बनाएँगे। फ़ंक्शन इसका नाम रखो ड्रॉ फ़ूड रख देते हैं, draw food, same C T X dot fill style, fill style इसको हम रेड करेंगे, जो फ़ूड रहेगा वो रेड कलर का रहेगा। C T X dot fill rect, वो भी बॉक्स रेक्टेंगल के शेप में बनेगा। Food dot X comma food dot Y, बनाना क्या है, बॉक्स, एक एक्स एक्सिस एक वाई एक्सिस से बनेगा एक ही, लेकिन हमें दोनों तरफ़ ये नज़र आना चाहिए। अगर हम इसको करें रिफ्रेश तो कुछ भी नजर ही नहीं आना, क्योंकि हमने जस्ट फ़ंक्शन एक बनाया हुआ है। पहले इसको कॉपी करो, ड्रॉ फ़ूड, यहाँ पे ड्रॉ वाला है, सारे फ़ंक्शन यहाँ पे कॉल करते जाएँगे। ड्रॉ फ़ूड को कॉल कर दो, साथ में इसको रिफ्रेश भी करते जाओ, वो दूसरा आ गया, ठीक है, एक इसमें स्नेक आ गया, एक इसमें फ़ूड आ गया। ये हो गया, डिजाइनिंग होगी कंप्लीट। अब इसको बंद कर देते हैं।
अब हम चलते हैं वर्किंग की तरफ। अब हमने इसकी वर्किंग करनी है कि जैसे हम की प्रेस करेंगे, की प्रेस करेंगे तो कुछ ना कुछ परफॉर्म होना चाहिए। फिर इवेंट लिसनर का हम बाद में लगाएंगे, कितना मूव करना है पहले वो हम बना देते हैं। हम यहाँ पे लिख देते हैं, इधर ही लगा दें कोड, इसके ऊपर लगाएंगे। एक फंक्शन बनाओ, फंक्शन का नाम हम रख देते हैं ईट, ईट फूड रख दो। जब वो स्नेक ईट करे, फूड खाएगा, तो कितना मूव होना है उसने, मूव कर, करना कैसे है वो देखो। पहले ईट फूड का ही बना लें, इफ नहीं तो पहले उसको मूव करना जरूरी है, तो मूव वाला हमें पहले लगाना पड़ेगा कोड। तो मैं यहाँ पे ये वाला हटा के मूव लिख रही हूँ, मूव स्नेक। तो जो खाने वाला है वो बाद में लगाएंगे। एक कॉन्स्ट वेरिएबल बना लो, हेड कोई भी बना लो। जहां पे जो हमने ऊपर लिखा था एक्स कॉलन स्नेक जीरो, ये है इसका इंडेक्स। जीरो मतलब जो यहाँ पर वैल्यू है, ये जीरो वैल्यू है, इनमें से जो भी स्नेक है ना इतना छोटा है, ये जीरो वैल्यू पे है। बस ये index one two three change होता जाएगा, इसका साइज बढ़ता जाएगा। यहाँ पे इधर ही लिखो डॉट एक्स, एक्स एक्सिस से प्लस डी एक्स। तो जे डी एक्स हमने जीरो इनिशियलाइज किया था, D X and D Y J पूरी स्क्रीन के लिए है। डी एक्स मतलब left to right, right to left move करेगा अगर, तो D Y left top to bottom या फिर बॉटम टू टॉप मूव करेगा। तो स्नेक बड़ा होना चाहिए अगर फूड खा रहा है। कॉमा वाई से भी सेम आएगा, snake zero dot Y axis लिखो, प्लस कर दो डी वाई। जहां पे लिखो जो स्नेक है डॉट अनशिफ्ट। शिफ्ट करना होता है एक कंटेंट है उसको उसकी जगह से आगे खिसकाना, ऐसे बोलो शिफ्ट करना है, ठीक है। हेड शिफ्ट किसको करना है, हेड को। हेड मतलब ये वाला हेड है इसका, ये जो है हेड है, इसके पीछे जो बनेगा इसकी टेल मान लो, पीछे से ये बड़ा होता जाएगा, तो इसको आगे कर देंगे, इस हेड को आगे की तरफ खिसकाते जाएंगे, पीछे ये स्नेक बड़ा होता जाएगा। हेड if Not if not ate food, अगर वो फूड नहीं खा रहा, नॉट ये और नॉट ऑपरेटर है सामने वाला ये वाला, अगर फूड नहीं खा रहा देन स्नेक डॉट पॉप। अगर पुश पॉप आपको पता है, पुश होता है किसी चीज को एंटर करना, पॉप होता है डिलीट करना। एल्स एट फूड, अगर खा रहा है एल्स फॉल्स कर दो एट फूड, वो नहीं खाएगा। फिर साथ में हम कॉल कर देंगे फंक्शन को, कौन सा फंक्शन है, जनरेट फूड, तो वो फूड जनरेट करेगा, वो वाला फिर फंक्शन चलेगा। पहले इसको रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे आ गया। अभी ये मूव नहीं होना, इसको यहीं पे रखेंगे। ये एक कोड हो गया, ये है जस्ट मूव करने का। अब हम इवेंट लिसनर पहले लगा देते हैं। यहाँ पे चलो हमने फंक्शन एक ब्लैंक छोड़ा था, इधर गया इवेंट उसमें लगाया हुआ है जे वाला चेंज डायरेक्शन। पहले इसका कोड हम खत्म करेंगे कि कीबोर्ड से की प्रेस करेंगे तो काम ये कैसे करेगा। आ, इसमें करते हैं कॉन्स्ट, एक वेरिएबल बना लो कॉन्स्ट की प्रेस्ड, ये वेरिएबल है is equal to event dot key code. मैंने एक वीडियो कर, मैंने वीडियो अपलोड करी थी, मैंने उसमें एक टॉपिक करवाया था किसी भी कीबोर्ड के की कोड हम कैसे फेच कर सकते हैं। तो उस वीडियो में मैंने बताया था कि हमारे कीबोर्ड के फिक्स की कोड होते हैं, उन की कोड को हम यूज करेंगे। देखो कैसे, इफ की प्रेस्ड, ये जो वेरिएबल बनाया हुआ है triple is equal to thirty seven है, तो जे कोड थर्टी सेवन है लेफ्ट एरो का। तो आप जाके इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हैं लेफ्ट एरो की कोड, तो आपको थर्टी सेवन वहां पे वैल्यू नजर आएगी। D X not is equal to box. If key pressed thirty seven है, थर्टी सेवन मतलब मैंने लेफ्ट की प्रेस करी हुई है, तो डी सेवन डी एक्स में जो वैल्यू होगी अगर वो बॉक्स के इक्वल नहीं है, मतलब बॉक्स क्या है ट्वेंटी पिक्सल का, अगर वो ट्वेंटी पिक्सल नहीं है, जहां पे लिखो D X is equal to ये कर देंगे माइनस बॉक्स, तो ये माइनस होता जाएगा box. D Y is equal to zero. अब ये पता क्या है, अगर हम लेफ्ट एरो प्रेस कर रहे हैं ना, बाकी एरो सारे डिसेबल रहेंगे। लेफ्ट मतलब एक्स एक्सिस की तरफ जा रहा है तो पूरी वर्किंग एक्स एक्सिस पे होगी, वाई एक्सिस जीरो रहेगा। लेफ्ट के तरफ मूव करना है, लेफ्ट टू राइट की तरफ मूव करना है, वहां पे सिर्फ एक्स एक्सिस वर्किंग में रहेगा, वाई एक्सिस डिसेबल रहेगा, डिसेबल मतलब जीरो रहेगा। अगर हमने राइट की प्रेस करी यहाँ से तो डी एक्स जहाँ पे जीरो हो जाएगा, डी वाई की वर्किंग आ जाएगी, मतलब टॉप टू बॉटम या फिर बॉटम टू टॉप। एक ये कोड हो गया, साथ में हम रिफ्रेश भी करते जाते हैं। इसको हम करेंगे इंस्पेक्ट, साथ में ये ओपन कर लेते हैं ताकि एरर हमें सामने से नजर आती रहे। एरर कोई भी नहीं है, जहाँ पे कोई भी एरर नहीं है, सही है कोड। एक जे हो गया। अब इसकी पहले हम वर्किंग कर लेंगे कि अगर ये वाला हम प्रेस करेंगे, बाकी जो कीज है तीन, बाकी जो कीज है उसको हम बाद में करेंगे। तो इसकी वर्किंग कंप्लीट करने के लिए हमें और एक फंक्शन बनाना पड़ेगा। हम चलते हैं इस इस फंक्शन को हम ईट फूड वाला बना दें पहले। जनरेट फूड किधर बनाया था, ऐसे थोड़ा सा सीक्वेंस बनाते हैं। जनरेट फूड, अब यहाँ पे हम लगाएंगे ईट फूड, नहीं तो पहले मूव वाला ही बनाते हैं। चलो फिर सीक्वेंस वाइज चलते हैं, पहले मूव कर लें इनको। तो यहाँ पे एक फंक्शन बनाएंगे, ये वाला हमने जो मूव स्नेक वाला फंक्शन बनाया है, पहले इसको कॉपी करो, इसको हमें यहाँ पे कॉल करना पड़ेगा। किधर लगाए हैं हमने, ये वाले ड्रॉ वाला है ना फंक्शन, इसके अंदर हमें सारे के सारे फंक्शन रखने पड़ेंगे। इसका मतलब होता है कॉलिंग, रिफ्रेश। एक जे जे वाला हमने क्रिएट किया था। अब देखो मैं एक और चीज आपको बताती हूँ, यहाँ पर ना हमें javascript में सीक्वेंस बना के रखना पड़ता है। जे वाला फंक्शन मैंने यहाँ पे लिख दिया, जे वाला फंक्शन इधर लिख दिया, कॉल कर दिया। तो जे वाला जो फंक्शन है हमने इसके ऊपर बना दिया है। हमने इसको उठा के जे वाला मूव स्नेक वाला इसको इसके बाद लिख देते हैं, मतलब जहाँ पे सीक्वेंस बनाएंगे हम एक इधर लिख दिया, जे वाला मूव स्नेक वाला हो गया। उसके बाद जनरेट फंक्शन, जनरेट फूड वाला ये वाला इसके ऊपर रखेंगे।
ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि वन बाय वन ये फ़ंक्शन परफॉर्म होने हैं। जनरेट फ़ूड वाला इसके बाद यहाँ पे आएगा। सही है अब। जो चेंज डायरेक्शन वाला है वो हम बस लास्ट में लगाएँगे। तो ये वाला जो है इसको भी यहाँ पे रहने दो। रिफ्रेश, कोई बस एरर नहीं आनी चाहिए, एरर नहीं है कोई भी। अब चलते हैं यहाँ पे। हमारे पास ना सारा कोड सही है। अब मैं की प्रेस करूँगी तो ये मूव होना चाहिए, लेकिन इधर हो नहीं रहा, मतलब एरर कोई नहीं है, टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है। तो ये वाला चेंज डायरेक्शन वाला है ना, यहाँ पर ही प्रॉब्लम है। की प्रेस करेंगे थर्टी सेवन की कोड, यहाँ पे प्रॉब्लम है। की कोड की सी कैपिटल आएगी, जे इसको आप चेंज नहीं कर सकते। जे कीवर्ड मान लो javascript का कीवर्ड कीवर्ड है, ऐसे ही लिखेंगे। की कोड में सी आएगी कैपिटल। अब इसको करते हैं सेव, रिफ्रेश करो। अब ये मूव होना चाहिए, तो ये देखो मूव हो रहा है, ठीक है, अब सही है। तो मेरे पास देखो कीबोर्ड का काम चल पड़ा। सेम ऐसे ही मैं जल्दी से सारे फ़ंक्शन बना देती हूँ। ये सिर्फ़ एक की प्रेस करी है, कॉपी कर लो, एक हो गया। अब दूसरा बनाओ, if key press is equal to thirty eight है, थर्टी एट थर्टी एट है अप, जो ऊपर की तरफ़ जाएगा, ठीक है, उसका की कोड है कीबोर्ड में। बाकी सब यहाँ पे अब बाई आएगा, क्योंकि ऊपर की तरफ़ मूव करना है तो वो बाई एक्सिस पे आएगा, और डी एक्स हो जाएगा ज़ीरो। अब देखो वर्किंग सिर्फ़ होगी डी वाई पे, डी वाई को हम कर देंगे माइनस बॉक्स। अब मेरे पास जब मैं ऊपर की तरफ़ मूव करूँगी तो ये देखो ऊपर की तरफ़ हो गया, दो की आ, हमारी कीज चल पड़ी। अब तीसरी लगाओ, key pressed forty thirty nine, sequence wise ये चलेगा, thirty seven, thirty eight, thirty nine and forty. तो ये है राइट एरो, यहाँ पे राइट मतलब एक्स एक्सिस आ गया, तो यहाँ पे राइट एक्स एक्सिस रहेगा। डी एक्स अब यहाँ पर सेम रहेगा, लेकिन ये अब प्लस की प्लस होगा। राइट की तरफ़ जाना है तो यहाँ पे वैल्यू प्लस आनी चाहिए, माइनस नहीं होगा बॉक्स। राइट की तरफ़ जाना है तो राइट वाला भी चल पड़ा। ये ना सोचो कि ये ऐसे क्यों चल पड़ा है, क्योंकि इसको अभी हमने करना है, वर्किंग इसी करनी है इसकी पूरी। सिर्फ़ कीबोर्ड को देखो कैसे हम अटैच करते हैं साथ में। फोर्टी, ये बस डाउन वाला एरो है, डाउन मतलब वाई एक्सिस आ गया, यहाँ पे लिखो वाई एक्सिस, डी एक्स हो जाएगा ज़ीरो।
तो ये डाउन आएगा तो वाई एक्सिस पे बॉक्स होगा प्लस, माइनस में नहीं आएगा। अब मैं डाउन एरो प्रेस करूँगी तो अब देखो डाउन की तरफ आ रहा है। ये हमारा इतना हो गया कोड, जो हमारा मेन कोड था कि कीबोर्ड को कैसे अटैच करना है इसके साथ। ये एक तरीका है, और भी बहुत सारे तरीके हैं कीबोर्ड को अटैच करने के विदाउट की, जो की कोड है इसके बिना भी हम कर सकते हैं, वो भी हम देखेंगे किसी और गेम में। अब यहाँ पर ईट फूड करना है, एक फंक्शन बना लेते हैं, इधर ही इधर ही बना लेते हैं। ईट फूड एक फंक्शन बनाओ, जनरेट का बना दिया। अब ईट करेगा ये, ईट फूड, ये हो गया फंक्शन। इफ जो स्नेक है डॉट स्नेक एरे आएगा, यहाँ पे इंडेक्स आएगा जीरो, जीरो है मतलब जे वाली वैल्यू जीरो है। रिफ्रेश करो, ये किधर गया, अच्छा यहाँ पे ये आ गया, एरर देख लेते हैं, इधर ऐसे लगा दो, जब तक पूरी एरर नहीं जाएगी ये वर्क नहीं करेगा। जे वाली जीरो वैल्यू पे है, मतलब जिधर हमने इसको स्टार्ट किया है ये जीरो इंडेक्स पे है, इसी इंडेक्स को हम इंक्रीज करते जाएंगे। तो इफ यहाँ पे अब ये वाली ब्रैकेट पहले हटा देती हूँ, इसको हम बाद में लगाएंगे। यहाँ पे लिखो if snake zero dot x है, अगर वो एक्स एक्सिस पे है, is equal to is equal to food dot x, अगर ये दोनों इक्वल हैं, स्नेक जीरो है, फूड देखो, फूड ये है फूड, एक्स एक्सिस पे भी, भी जीरो है, वाई एक्सिस पे भी जीरो है, तो क्या करेगा ये, किधर गया, ये रहा, फूड डॉट एक्स एक्सिस पे है एंड ये दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, स्नेक जीरो डॉट वाई, अगर ये triple is equal to triple is equal to आएगा, डबल नहीं आएगा, इन इनमें डिफरेंस होता है, वो मैंने ऑलरेडी बताया कि दोनों की डाटा टाइप मान लो सेम कर देता है ये। फूड डॉट वाई एक्सिस पे है, फूड एक्स एक्सिस पे है, और जो फूड अगर स्नेक एक्स एक्सिस पे है और फूड भी एक्स एक्सिस पे है एंड स्नेक जीरो एक्सिस पे है, फूड भी जो बाई है वो वाई एक्सिस पे है, दोनों मतलब इक्वल है, इक्वल जगह पे। एट फूड, एट फूड वाला फंक्शन करेंगे ट्रू, हमने इसको फॉल्स किया हुआ था। एट फूड, यहाँ पे देखो एट फूड हमने किया था फॉल्स, इसको कॉपी करो, अभी जो हमने बनाया इसको अब हम कॉल करेंगे ईट फूड। ये ईट फूड अलग है, एक एट फूड है वो अलग है, तो कंफ्यूज मत हो जाना। यहाँ पे लगाओ इसको, ये हो गया फंक्शन। पहले इसको लगा देते हैं, देखो मूव हो रहा है, अब दोनों तरफ से मूव हो रहा है। मैं यहाँ पे लेफ्ट की तरफ करूंगी फिर राइट की तरफ, तो वहां पे स्टॉप हो रहा है, लेकिन गेम ओवर नहीं हो रही है, लेकिन स्टॉप हो रहा है। इधर जा रहा है भाई, चेक कर लेते हैं इधर। ये तो बड़ा हो गया क्योंकि अभी वर्किंग पूरी नहीं ना हुई, वो हो गया, ठीक है, अटैच हो गया। या ट्रू, ट्रू के स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे स्पेलिंग एट फूड ट्रू आएगा। फिर से रिफ्रेश करो तो वो देखो खा गया, तो वो गायब होना चाहिए। तो रैंडमली कहीं भी जाके वो ड्रॉ हो रहा है, तो ये रैंडमली कहीं भी ड्रॉ हो रहा है, जो मैथ डॉट फ्लोर वाला हमने लगाया था ना, उसके साथ ये रैंडमली कहीं भी जाके ड्रॉ हो रहा है। और ये जो स्नेक है ना, अब ये ऐसे है, मतलब इतना बड़ा है, तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। उससे पहले हम यहाँ पे एक फंक्शन और बनाएंगे कि गेम ओवर हो। चेंज डायरेक्शन वाले के ऊपर ही बना दो फंक्शन, इसका नाम मैं रख देती हूँ चेक ही रख दें, चेक रख दें, कोई भी नाम रख दो। इफ कैसे गेम ओवर होनी है, if snake dot snake zero x, जहाँ पे जीरो इंडेक्स डॉट एक्स, अगर एक्स एक्सिस वाला लेस देन जीरो वैल्यू है और, और में एक कंडीशन दोनों से ट्रू हो तब भी रिजल्ट आ जाता है। Snake zero dot x greater than equal to है कैनवास डॉट विड्थ। कैनवास को हम फाइंड कर लेंगे, कैनवास की हाइट विड्थ देखो, तो अगर ये विड्थ पूरी आ गई, इक्वल आ गई, विड्थ इक्वल आ गई, तो उसको पता चल जाएगा कि इक्वल तभी होगी अगर यहाँ से स्टार्ट हो, जहाँ से एंड हो, या जहां से ही इसका, अ, इधर टच हो गया, ठीक है, तो ये विड्थ यहाँ पे एंड हो जाएगी, इक्वल आ गई मतलब। तो कैनवा की विड्थ हमने, अ, कर ली मैच। स्नैक, अ, स्नेक जीरो, ये इंडेक्स जीरो डॉट बाई, ये दोनों एक ही लाइन में लिखेंगे, तो हम जहाँ पे ये ब्रैकेट नहीं लगा रहे, इसको लेके जाओ ऊपर।
यहाँ पे पहले हम ना छोटा सा कोड लगाएँगे, कैनवास डॉट विड्थ और जो स्नेक है, अब बाई एक्सिस पे तो लगाई नहीं हमने, तो यहाँ पे आएगा जीरो डॉट बाई, अगर वो लेस देन जीरो है, अ, वो लेस देन जीरो है, then, स्नेक जो एक्स है बाई लेस देन जीरो है तो स्नेक और, तो और लगाओ यहाँ पे snake zero dot by greater than is equal to है कैनवास डॉट हाइट। अब वाई लगाया हुआ है तो हाइट मेंशन करेंगे, हाइट हमने डिफाइन करनी है ना कि विड्थ। मतलब इसने करना क्या है, जो हमारा स-, इधर प्रॉब्लम आनी थी, स्नेक आएगा, चेक कर लेते सारे वेरिएबल पहले, फिर एरर आ जानी है। स्नेक की वैल्यू, अगर स्नेक की जो जीरो वैल्यू क्या थी, स्नेक जीरो, जीरो मतलब उसका हेड, मेन हेड, जहाँ से ये स्टार्ट होगा, इधर से स्टार्ट। अभी ये एरर आ गई, पहले एरर भगा देते हैं, किधर है एरर, ब्रैकेट एक जे वाली बंद, इधर वो वाली बंद हो गई 64 लाइन पे। लास्ट में हमने कितनी ब्रैकेट बंद करी है, एक, एक ही होनी है, फिर क्या प्रॉब्लम है। ये बंद होगी इसकी ब्रैकेट, जे वाली बंद होनी है जे वाली, और ये राउंड ब्रैकेट है, ये इधर बंद होनी है। कैनवास डॉट हाइट, सारी ब्रैकेट तो सही है। इसमें ना कोड लगा के देख लेते हैं कोई, यहाँ पे अलर्ट लगा देते हैं सिंपल, कि अलर्ट आ जाए हमें, अलर्ट में मैसेज आ जाए कि गेम ओवर, ऐसे कुछ लिख दो, गेम ओवर। चेक कर लेते हैं एरर, अब चली गया एरर। तो मैं आपको ये बता रही थी, ये स्नेक जीरो, स्नेक जीरो है उसका मेन हेड, जहाँ से ये स्टार्ट होगा। तो जब ये बड़ा बनता जाएगा तो इसका हेड यही रहेगा। तो अगर ये हेड इसका टकराएगा इस दीवार से, ठीक है, ये हेड दीवार से टकराएगा कहीं भी, कौन कहीं को, कोई भी दीवार से चारों तरफ, तो अगर जीरो वाला पार्ट मतलब जीरो इसका मेन हेड वो छोटा हो जीरो से, ठीक है, तो वो मेन काम है बस इसके साथ टकरा गया जब, तो ये खुद फाइंड कर लेगा हाइट विड्थ से, कैनवा की हाइट विड्थ के साथ। पहले इसको सेव करके इसको रिफ्रेश करके एक बार चेक कर लेते हैं। तो अलर्ट नहीं आया, इधर एक लगाओ इधर इसके ऊपर लगाओ, इधर लगा देते हैं क्लियर इंटरवल गेम, रिफ्रेश। अभी भी नहीं आया, कोई एरर भी नहीं है, चेक कर लेते हैं। इसकी वर्किंग तो हमने कर दी, लेकिन इसको हमने कॉल नहीं किया। इसको कॉपी करो, जिधर हमने सारे फंक्शन लगाए हुए हैं, ये देखो इधर जाके इसको कॉल कर दो, सेव करके अब चेक कर लेते हैं। तो अलर्ट आ गया, वो देखो गेम ओवर, गेम ओवर हो गई, मतलब ये कोड चल पड़ा, अलर्ट गेम ओवर। तो यहाँ पे ये जो हमारे पास स्पेस आ रही है ना, ये हमने खुद ऐड करी हुई है कि इतने में इतने एरिया में ये आएगा, ठीक है। यहाँ पे आ, किधर गया ये वाला है, ये वाला, इसको हमने लेस देन जीरो बोला है, ठीक है, जीरो से छोटा हो, तो यहाँ पर जीरो मान लो, इधर जीरो मान लो, ठीक है, हमने जीरो से छोटा बोला है तो वो छोटे में आ जाएगा, लेस देन आ जाएगा, तो बिल्कुल जीरो नहीं बोला, तभी इसमें स्पेस आ रही है। ये कोड हो गया कंप्लीट। ये तो सिर्फ ऐसा है कि आप यहाँ पे टक, टच कर रहे हैं। एक और इसमें होता है कि अगर ये अपने आप यहाँ पे जो हेड है ना, ये इधर इसका जो टेल है, इसका हेड इसकी टेल से टकरा जाए, या अपने आप कहीं भी ये टकरा जाए तो गेम ओवर होनी चाहिए। तो वो कोड हम बाद में लगाएंगे, पहले हम इसको ये चेक कर लें ये वाला इतना बड़ा क्यों है। तो यहाँ पे चलते हैं, एरर तो कोई है नहीं, ये इतना बड़ा नहीं आना चाहिए स्टार्टिंग में। जहाँ पे हम एक लाइन ऐड करेंगे, फंक्शन इधर सारे कॉल किए हुए हैं, डायरेक्ट हम जाके कॉल कर देंगे बस। इधर यहाँ पे लिखो C T X dot clear rect, वो जो रेक्ट हमने बनाया हुआ है रेक्टेंगल मान लो, ये जो बनाया हुआ है इसको बिल्कुल क्लियर कर दो, जीरो जीरो, ये एक्स एक्स वाई एक्स दोनों तरफ से जीरो हो जाएगा क्योंकि वो वहां पे ऑलरेडी बड़ा नजर आ रहा है। कैनवास डॉट विड्थ एक्स के लिए है, कैनवास डॉट हाइट वाई के लिए, तो इसके साथ अब वो छोटा हो जाना चाहिए। रिफ्रेश, अब मूव करके देखते हैं तो ये सही है, गेम ओवर हो गई। अब ये खाना खा के ये बड़ा भी होना चाहिए। अरे भाई दो हो गए, बड़ा हो रहा है, ठीक है। अब देखो तीन हो गए, इधर जा रहा है जी। स्पीड इसकी फास्ट है, जब हम बिल्कुल एडवांस गेम बनाएँगे ना उसमें स्पीड भी हम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, उसमें हार्ड लेवल हो सकता है, ठीक है, मीडियम लेवल, ऐसे इजी लेवल, वो सब ऐड कर सकते हैं। तो ये होगी गेम कंप्लीट हमारी। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।